नमस्कार दोस्तों, GRY2india YouTube channel में आपका स्वागत है। यह है फ्यूचर लर्निंग प्लेटफॉर्म। तो अपने मॉर्निंग का सेशन current affairs का स्टार्ट करते हैं। तो चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर दीजिए और विश्वास के साथ इस चैनल से जुड़ जाइए। चलो स्टार्ट करते हैं। सबसे पहला क्वेश्चन, प्रतिष्ठित fellow of the American Academy of Neurology पुरस्कार 2022 के लिए किस भारतीय चिकित्सक को, कौन से, किस भारतीय चिकित्सक को चुना गया? तो किसे चुना गया था? ये चुना गया था एन वी सुंदराचारी को। एन वी सुंदराचारी को। सही आंसर रहेगा इसका सी। तो डॉक्टर एन वी सुंदराचारी को न्यूरोलॉजी के क्षेत्र में बहुमूल्य योगदान देने के लिए सम्मान दिया जाएगा। और ये जो doctor N V Sundarachari neurology विभाग के सिद्धार्थ मेडिकल कॉलेज विजयवाड़ा के प्रमुख है। तो ये कहाँ के? सिद्धार्थ मेडिकल कॉलेज विजयवाड़ा के प्रमुख हैं। न्यूरोलॉजिस्ट मस्तिष्क के उपचार के क्षेत्र में काम आता है। तो न्यूरोलॉजिस्ट कहाँ आता है? मस्तिष्क के उपचार के क्षेत्र में काम आता है। तो जो टॉप फाइव जो पुरस्कार है, जैसे प्रतिष्ठित बोल्ट जमान पदक 2022 से सम्मानित होने वाले पहले भारतीय दीपक धर, कौन थे? दीपक धर। उर्दू भाषा के लिए साहित्यिक अकादमी पुरस्कार 2021 किसे मिला था? चंद्रभान ख्याल को। किसे मिला था? चंद्रभान ख्याल को। युवा गणितज्ञों के लिए रामानुजन पुरस्कार किसे? नीला गुप्ता। किसे? नीना गुप्ता। जेनेसिस प्राइज 2022 अल्बर्ट गोला को मिला। और अंतर्राष्ट्रीय साहसी महिला पुरस्कार 2022 किसे मिला? रिजवाना हसन को। कौन किसे मिला? रिजवाना हसन को। केंद्रीय वित्त मंत्री निर्मला, केंद्रीय वित्त मंत्री कौन है? निर्मला सीतारमण ने मुख्यमंत्री सूक्ष्म वित्त योजना मतलब सीएम माइक्रो फाइनेंस स्कीम को किस राज्य में शुरू किया? तो सीएम माइक्रो फाइनेंस स्कीम को किस राज्य में शुरू किया? तो ये जो राज्य था कौन सा राज्य है? नागालैंड। कौन सा राज्य है? नागालैंड। तो केंद्रीय वित्त मंत्री निर्मला सीतारमण ने मुख्यमंत्री सूक्ष्म वित्त योजना नागालैंड की राजधानी कोहिमा में शुरू हुआ। तो ये जो नागालैंड की राजधानी है कहाँ पे शुरू हुआ था? कोहिमा में। कहाँ पे? कोहिमा में। और इसका उद्देश्य जो है कृषि और संबंध क्षेत्र में निवेश बढ़ाकर किसानों की आय बढ़ाना और कृषि विपणन नेटवर्क और बुनियादी ढांचे में सुधार करना है। तो इसका जो सही आंसर रहेगा था अपना नागालैंड। और नागालैंड के बारे में हम जानकारी दे देते हैं आपको। तो नागालैंड की जो स्थापना हुई थी वो हुई थी 1 दिसंबर उन्नीस को। कब हुई थी? 1 दिसंबर उन्नीस को। और इनके जो मुख्यमंत्री है नेफ्यू रियो। और नागालैंड के तीन पड़ोसी है कौन? अरुणाचल प्रदेश, असम और मणिपुर। नागालैंड की राजधानी कोहिमा। और नागालैंड के जो गवर्नर है वो कौन है? जगदीश मुखी। और इनकी जो लोकसभा सीट कितनी है? एक। और राज्यसभा सीट कितनी है? एक। और विधानसभा सिक्सटी।
प्यू रिसर्च सेंटर द्वारा जारी India sex ratio at birth विज्ञान नॉर्मलाइज रिपोर्ट के अनुसार 2019-21 में जन्म के समय भारत का लिंगानुपात कितना रहा? तो भारत का जो लिंगानुपात है वो कितना रहा था? 108। कितना रहा था? 108। इस सर्वेक्षण के अनुसार प्रत्येक 100 लड़कियों के मुकाबले पैदा हुए लड़कियों की लड़कों की संख्या 2001 की तुलना में 110 से कम होकर 2019-21 में 108 तक रह गई। कितने रह गई? 108 तक। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने अमृता नामक एशिया के सबसे बड़े प्राइवेट अस्पताल का उद्घाटन कहाँ किया? तो ये जो प्राइवेट अस्पताल का उद्घाटन जो है एशिया का जो सबसे बड़ा, तो ये कहाँ पे किया था? ये किया था फरीदाबाद हरियाणा में। कहाँ पे किया था? फरीदाबाद हरियाणा में। तो, तो एशिया के सबसे बड़े जो है 2600 बेड वाले मल्टी स्पेशलिटी अस्पताल का उद्घाटन किया था, 2600 बेड वाले। और ये अस्पताल 6000 करोड़ रुपए की अनुमानित लागत से 133 एकड़ क्षेत्र में, कितने? 133 एकड़ क्षेत्र में बना है। अमृता अस्पताल का निर्माण माता अमृता आनंदमयी मठ द्वारा किया गया। तो किसके द्वारा किया गया था? माता अमृता आनंदमयी मठ द्वारा किया गया। नक्सलवाद की समस्या को जड़ से खत्म करने के लिए भोपाल में आयोजित केंद्रीय क्षेत्रीय परिषद की तेरहवीं बैठक की अध्यक्षता किसने की? तो ये जो अध्यक्षता की थी किसने की थी? ये की थी अमित शाह ने, जो केंद्रीय गृह एवं सहकारिता मंत्री है। तो सही आंसर डी रहेगा। किस साहित्यकार को उनके हिंदी उपन्यास प्रमेय के लिए साहित्य अकादमी युवा पुरस्कार, साहित्य अकादमी युवा पुरस्कार 2022 प्रदान किया गया? तो ये जो प्रदान किया गया है या किया जाएगा तो किसे किया जाएगा? तो ये किया जाएगा भगवंत अनमोल को। किसे? भगवंत अनमोल को। तो विभिन्न भाषाओं के 23 लेखकों की कृतियों को वर्ष 2022 के साहित्य अकादमी युवा पुरस्कार के लिए चुना गया है। कितने? 23 लेखकों की कृतियों को। राजीव गांधी ग्रामीण ओलंपिक खेल 2022, राजीव गांधी ग्रामीण ओलंपिक खेल 2022 का आयोजन कहाँ पे होगा और ये कहाँ पे किया गया था? तो ये जो किया गया था अपने राजस्थान में। कहाँ पे? राजस्थान। इसका जो उद्देश्य था, ओलंपिक खेलों के उद्देश्य जो होते हैं ग्रामीण खिलाड़ियों को खोज कर आगे लाना और उनकी प्रतिभा को तराशना और उन्हें प्रोत्साहित करना और खेल भावना को बढ़ावा देना। तो इस राजीव गांधी ओलंपिक खेलों में kabaddi, shooting ball, kho kho, volleyball, tennis, cricket एवं हॉकी सहित छह खेल को शामिल किया गया। कितने? तो यहाँ पे इसमें जो खेल थे वो कितने थे? छह खेल को क्या किया गया था? शामिल किया गया।
प्रतिष्ठित लिबर्टी मेडल 2022 से किसे सम्मानित किया जाएगा? तो ये किसे सम्मानित किया जाएगा? ये किया जाएगा वोलोडिमिर ज़ेलेंस्की, यूक्रेन के जो है राष्ट्रपति। सही आंसर डी। स्वतंत्रता संग्राम में शामिल गुमनाम नायकों के बारे में जानकारी उपलब्ध करवाने के लिए आज़ादी क्रेस्ट नामक मोबाइल गेम ऐप किसने लॉन्च किया? तो ये जो मोबाइल गेम लॉन्च किया था अनुराग ठाकुर ने। किसने किया था? अनुराग ठाकुर ने, जो केंद्रीय एवं सूचना प्रसारण मंत्री है। इस online learning mobile game series को जिंगा इंडिया के सहयोग से डेवलप किया गया था। किसके सहयोग से किया था? जिंगा इंडिया का। और उद्देश्य जो है इस मोबाइल ऐप का उद्देश्य है ऑनलाइन गेम के जरिए देश के उन हीरो के बारे में बताना जिन्होंने देश की आज़ादी विकास में सहयोग दिया है। हिंदुस्तान पेट्रोलियम कॉरपोरेशन लिमिटेड ने हरित ऊर्जा और पर्यावरण प्रबंधन के लिए अपनी पहली गाय के गोबर से संपीड़ित बायोगैस परियोजना कहाँ शुरू की? तो गाय के गोबर से जो बायोगैस परियोजना जो शुरू की गई तो ये कहाँ पे की गई थी? तो ये की गई थी सांचौर में। कहाँ पे? सांचौर। तो हिंदुस्तान पेट्रोलियम रिफाइनर ने गोबर धन योजना के तहत राजस्थान के सांचौर में अपनी पहली गोबर बायोगैस परियोजना शुरू की थी। कहाँ पे की थी? राजस्थान के सांचौर में। इस परियोजना में बायोगैस के उत्पादन के लिए प्रतिदिन गाय के गोबर का उपयोग मोटर वाहन ईंधन के रूप में, कौन से? मोटर वाहन ईंधन के रूप में किया जाएगा। तो एच पी सी एल की जो स्थापना है 1974 और इसका जो मुख्यालय है वो कहाँ पे है? मुंबई में। और सी एम डी जो है पुष्प कुमार जोशी है। भारत में टमाटो फ्लू नामक वायरस का पहला मामला किस राज्य में पाया गया? तो ये जो राज्य में पाया गया वो पाया गया केरल में। कहाँ पे पाया गया? केरल में। टमाटो फ्लू वायरस सबसे पहले केरल में कोल्लम जिले में रिपोर्ट किया गया था और भारत में टमाटो फ्लू के 80 संभावित मामले कितने देखने को मिले। और इन सभी की जो उम्र है, तो ये जो वायरस है तो पांच, उम्र कितनी है? पांच वर्ष। पांच वर्ष से जो कम है बच्चों के लिए टमाटो फ्लू होने के त्वचा पर चकत्ते भी दिखाई देते हैं और जिससे मरीजों को त्वचा में जलन की शिकायत रहती है। भारत की सांस्कृतिक विरासत की रक्षा के लिए किस भारतीय मोटर कंपनी ने यूनेस्को के साथ समझौता ज्ञापन हस्ताक्षर किए? तो ये जो हस्ताक्षर किए थे रॉयल इनफील्ड। किसने किए थे? रॉयल इनफील्ड। तो जैसे कि आपको पता है रॉयल इनफील्ड और संयुक्त राष्ट्र शैक्षणिक, वैज्ञानिक और सांस्कृतिक संगठन हिमालय से शुरू होकर, कहां से? हिमालय से शुरू होकर भारत की सांस्कृतिक विरासत को बढ़ावा देने और उनके रक्षा करने के लिए समझौता ज्ञापन हस्ताक्षर किए। यूनेस्को की full form United National Educational Scientific and Cultural Organisation और इसकी जो स्थापना हुई थी 16 नवंबर 1945 और मुख्यालय जो है पेरिस फ्रांस में।
डेली स्टैटिक जीके की बात करते हैं अब। तो अभी हमने ट्वेल्व क्वेश्चन जो किए थे एमसीक्यू जो करंट के थे, और अभी हम टेन क्वेश्चन करेंगे जो रहेंगे अपने डेली स्टैटिक जीके के। तो स्टार्ट करते हैं सबसे पहला, सन सत्रह सौ उनचालीस में करनाल की लड़ाई में मुगल सेना को किसने पराजित किया था? तो ये मुगल सेना को जो पराजित किया था किसने किया था? नादिर शाह। एलसीडी प्रोजेक्टर का आविष्कार किसने किया? तो जिन डॉलगोफ ने। किसने किया था? जिन डॉलगोफ। भौतिक मात्रा में चुंबकीय प्रवाह की इकाई क्या होती है? वेबर। क्या होती है? वेबर। किस राज्य ने भारत में सर्वप्रथम पंचायती राज व्यवस्था अपनाई थी? पंचायती राज व्यवस्था कहाँ पे अपनाई थी? अपने राजस्थान में अपनाई गई थी। सन पंद्रह सौ छिहत्तर ईस्वी में हल्दी घाटी की लड़ाई में अकबर और किसके बीच लड़ाई की गई थी? अकबर और महाराणा प्रताप के बीच ये लड़ाई की गई थी। जावा स्क्रिप्ट प्रोग्रामिंग लैंग्वेज का आविष्कार किसने किया था? ब्रेडन इच ने किया था। किसने किया था? ब्रेडन इच ने, जो जावा स्क्रिप्टिक प्रोग्राम। कबड्डी के एक टीम में खिलाड़ियों की संख्या कितनी होती है? तो कबड्डी टीम में जो खिलाड़ियों की संख्या होती है वो होती है सात। India from midnight to millennium नामक पुस्तक के लेखक कौन है? शशि थरूर। कौन है? शशि थरूर। रीढ़ की हड्डी वाले प्राणी किस प्रजाति के अंतर्गत आता है? वो आता है कॉर्डेटा। किस आता है? कॉर्डेटा। मानव जाति के कान की सुनने की क्षमता कितनी होती है? तो बीस से बीस हजार हर्ट्ज तक। तो आज का अपने करंट अफेयर की क्लास यहीं समाप्त करते हैं। तो आज इसी तरह से आप मेरे को सपोर्ट करते रहिए, तो आपके आने वाले जितने भी अच्छे अच्छे एग्जाम में जितने भी क्वेश्चन बनेंगे वो मैं लेके आऊँगा। तो आज का सेशन के लिए धन्यवाद, थैंक यू.